तो इस वीडियो में हम लोग Peter Barry की THEORY BEFORE THEORY को डिस्कस करेंगे, जिसमें उन्होंने लिबरल ह्यूमनिज्म की बात की है। मैं हिस्ट्री बताऊंगा जैसे इन्होंने शुरू किया है, सिंपल से सिंपल वर्ड्स में आपको ये समझाने की कोशिश करूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको दोबारा इसको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपके दिमाग में पिक्चर्स बन जाएगी दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूँ इस वीडियो के एंड में। दोस्तों, क्या आपको पता है कि इंग्लिश लिटरेचर जो सब्जेक्ट आज हम पढ़ते हैं उसको एकेडमिक्स में यानी स्कूल और कॉलेजेस में बड़ा लेट पढ़ाया जाना शुरू किया गया। मतलब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, आपको क्या लगता है पहली बार इंग्लैंड में इंग्लिश को एक सब्जेक्ट बनाकर डिग्री कब से दी जानी शुरू की गई होगी? बड़े हैरान हो जाएंगे आप ये जानकर कि 1828 में, यानी इतना लेट। और इससे भी ज़्यादा शॉकिंग बात यह कि ट्वेंटिएथ सेंचुरी की शुरुआत तक तो फीमेल्स यानी वुमेन को तो डिग्री कोर्स करने की आज़ादी थी, एग्ज़ाम देने की आज़ादी थी, लेकिन उनको डिग्री नहीं मिल सकती थी। अब इन सब का सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न क्या था? चर्च ऑफ इंग्लैंड, उसने सब कुछ कंट्रोल कर रखा था। यूनिवर्सिटीज़ के नाम पर सिर्फ दो ही यूनिवर्सिटीज़ थी इंग्लैंड में, एक कैम्ब्रिज, एक ऑक्सफोर्ड। इन दो यूनिवर्सिटीज़ को छोटे-छोटे कॉलेजेस बनाकर बांट दिया गया था और एकदम किसी मोनेस्ट्री की तरह इसको चलाया जाता था, जैसे कोई मठ हो। सिर्फ आदमी इसमें जा सकते थे, स्टूडेंट्स का एंग्लिकन होना बहुत ज़रूरी था और होली कम्युनियन का पार्ट होना पड़ता था। कॉलेज चैपल को अटेंड करना होता था, टीचर्स के नाम पर सिर्फ पादरी पढ़ाते थे और कॉलेज में रहने के लिए वो लोग शादी भी नहीं करते थे। इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट थे सिर्फ ग्रीक और लैटिन क्लासिक्स को पढ़ाया जाता था। कहने का मतलब अगर कोई इंसान कैथोलिक निकला, ज्यू निकला, एथिस्ट निकला, तो इन सब लोगों को एंट्री नहीं दी जाती थी। पढ़ाना तो बहुत दूर की बात है। डिग्री नहीं होगी तो सिविल सर्विसेज नहीं मिलेगी, मतलब कॉलेज नहीं तो सिविल सर्विसेज नहीं। तो ऐसे सिस्टम में सुधार की ज़रूरत महसूस की गई कि बच्चों के करिकुलम में हम लोगों को प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स को शामिल करना चाहिए। सबसे पहली शुरुआत हुई थी 1826 में, जब एक कॉलेज खुला जिसके अंदर सभी धर्मों के बच्चों को डिग्री देने की बात की गई। फिर दो साल बाद 1828 में इंग्लिश को एक डिग्री सब्जेक्ट बनाकर पढ़ाया गया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली स्टार्टिंग वैसी बिल्कुल भी नहीं होती किसी चीज़ की जैसी हम सोचते हैं। ये लोग लिटरेचर और लिंग्विस्टिक्स दोनों को एक ही नज़रिए से पढ़ रहे थे। मतलब लिटरेचर को अलग से सेपरेट ही नहीं किया गया, माना ही नहीं गया कि लिटरेचर को अलग से पढ़ा जा सकता है। उसको लिंग्विस्टिक्स के नज़रिए से पढ़ रहे थे कि हमें लैंग्वेज ही तो सीखनी है इसके अंदर। इसके बाद जाकर कहीं फीमेल्स के लिए 1869-75 के बीच में सोचा गया, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि वो भी लेक्चर ले सकती थी, एग्ज़ाम्स दे सकती थी, लेकिन 1920 तक तो उनको डिग्री बिल्कुल नहीं मिल सकती थी। और कैम्ब्रिज के तो और भी बुरे हाल थे, 1948 तक वुमेन को डिग्री नहीं मिल सकती थी दोस्तों। एडिथ मॉर्ले नाम की पहली फीमेल प्रोफेसर थी इंग्लैंड की, ध्यान रख लेना, नाम याद कर लेना। इस मामले में मैं तारीफ़ करूंगा यूएस की, क्योंकि वो वुमेन एजुकेशन और डिग्री में इंग्लैंड से काफ़ी आगे था। अब आप नोट करो, एफ डी मॉरिस का नाम। ये जो बंदा था ना दोस्तों, किंग्स कॉलेज में प्रोफेसर बना 1840 में, और इसने ज़िम्मेदारी उठाई कि लिटरेचर को कैसे पढ़ाया जाना चाहिए। मतलब एकेडमिक्स में लिटरेचर को कैसे पढ़ाया जाना चाहिए। इसने कुछ बुक्स का सेट बताया और कुछ इसके दिए हुए लेक्चर्स थे, फाउंडिंग प्रिंसिपल्स बन गए वो लिटरेरी स्टडीज़ के, कि किस तरह से पढ़ाया जाना चाहिए लिटरेचर को, इसके दिए हुए लेक्चर्स और बुक्स का सेट बताया। क्योंकि दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया, अभी तक तो स्ट्रगल चल रहा था ना कि लिटरेरी स्टडीज़ करवाई जाए तो कैसे करवाई जाए, इसमें क्या पढ़ाया जाए बच्चों को जो ये एकेडमिक्स का एक स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट बन जाए। मतलब क्या काम आएगा लिटरेचर हमारे पढ़ाना बच्चों को। तो ये जो बंदे थे एफ डी मॉरिस, इन्होंने जिस सेगमेंट के लोगों को टारगेट किया वो थे मिडिल क्लास लोग। दोस्तों मिडिल क्लास लोगों की एजुकेशन बहुत ज़रूरी है इंग्लिश में, उनकी इंग्लिश में ही एजुकेशन होनी चाहिए। इसका कारण भी बताऊंगा मैं आपको क्या कारण था। एक तो इसके पॉलिटिकल एडवांटेजेस थे, वो डिस्कस नहीं करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न था कि रिलीजन का सब्सटीट्यूट बन सकती है इंग्लिश स्टडीज़। कैसे रिलीजन, रिलीजन का सब्सटीट्यूट कैसे बन सकती है? रिलीजियस लोग तो रिलीजन की तरफ ही जाएंगे ना। दोस्तों विक्टोरियन एज में आप सबको पता होगा कि रिलीजन पर लोगों का भरोसा कम होता जा रहा था, जो कि चिंता की बात थी। पहले रिलीजन डरा धमका के ही सही, लेकिन लोगों में मॉरलिटी बना के रखता था। लेकिन अब जो साइंटिफिक ग्रोथ होती जा रही थी तो इनको डर था कि इंसान जानवर बन जाएगा। फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन जैसे हुआ था वैसी कोई बड़ी चीज़ हो जाएगी। इसलिए लिटरेचर का काम होगा लोगों में मॉरलिटी डालना। अगर आपको दिमाग में कुछ याद आ रहा है मैथ्यू आर्नोल्ड का नाम, तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मैथ्यू आर्नोल्ड बड़े कंसर्न थे मॉरलिटी को लेकर। आप उनके हर वर्क में लगभग देखोगे। अगर आप कनेक्ट कर गए तो मैं ये कहूँगा कि मैथ्यू आर्नोल्ड ही वो बंदे थे जिनसे सीरियसली इन सब की शुरुआत हुई थी कि इंग्लिश टीचिंग्स की ज़रूरत है, ज़रूरत है। फिर 1921 में एक रिपोर्ट आई थी, न्यू बोल्ट रिपोर्ट, जिसके अंदर पीक पर पहुंच गई थी ये, ये कंसर्न जो है पीक पर पहुंच गया था और इसमें इंग्लिश एजुकेशन की बात की गई थी इस रिपोर्ट के अंदर। देखो लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम अभी भी सबसे बड़ी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम ये थी कि डिग्री, डिग्री कौन से कॉलेजेस दे सकते हैं? क्या स्पेशल सिटीज़ में जो स्पेशल कॉलेजेस हैं वही दे सकते हैं या फिर छोटे-मोटे कॉलेजेस भी दे सकते हैं? दूसरी प्रॉब्लम ये थी कि इंग्लिश एक नया सब्जेक्ट था, ठीक है, तो ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज जैसी यूनिवर्सिटीज़ इन इसको ईजीली एक्सेप्ट नहीं कर सकती थी। उन्होंने बहुत नाटक मचाए थे। देखो एक बहुत ही फेमस हिस्ट्री के प्रोफेसर थे उस टाइम पर, एडवर्ड फ्रीमैन, आप नाम नोट कर लो। इन्होंने बड़ा लॉजिकल सवाल पूछा था कि भाई हमको पता है कि लिटरेचर स्वाद देता है, हमें चीज़ें फील करवाता है। हाँ मानते हैं कि लिटरेचर वो चीज़ें कर सकता है जो बाकी सब्जेक्ट्स नहीं कर सकते, लेकिन इतना काफ़ी नहीं है। सिर्फ मॉरलिटी बढ़ने भरने के लिए ये सब चीज़ें काफ़ी नहीं है।
हमें सबसे बड़ा सवाल ये है कि हम इसको अकेडमिक्स में डालें तो क्यों डालें? इसमें हम एग्जामिन क्या करेंगे? कुछ टेक्निकल टर्म्स होनी चाहिए एग्जामिन करने के लिए, पॉजिटिव इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए जो लिटरेचर के अंदर नहीं होती। बात सही है, जो बंदा पूछ रहा था, लॉजिकल सवाल था कि हम इसे अकेडमिक्स का सब्जेक्ट बनाकर क्यों पढ़े। और इस बात के लिए तो Peter Barry भी अपनी बुक में कहते हैं कि इस चीज़ का कोई भी एक फिक्स्ड सॉल्यूशन पूरी तरह से अभी तक मिला नहीं है, क्योंकि अगर तुम्हें लिंग्विस्टिक्स और लिटरेचर को अलग करना ही है तो तुम जो इतनी वकालत कर रहे हो कि लिंग्विस्टिक्स और लिटरेचर को अलग कर लो, तो लिटरेचर में ऐसा क्या है जो इसको अकेडमिक्स में पढ़ाया जाए? तुम बताओ कि लिटरेचर में ऐसा क्या टेक्निकल बचा कि इसको एज अ बेनिफिशियल सब्जेक्ट बच्चों को पढ़ाओगे। फ्रीमैन का आर्ग्यूमेंट इतना स्ट्रांग था दोस्तों कि वो इस डिबेट को जीत गए और तय किया गया कि लैंग्वेज और लिटरेचर दोनों को साथ में ही पढ़ाया जाएगा, नहीं तो लिटरेचर अकेला अकेडमिक का सब्जेक्ट नहीं बनेगा। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि लिटरेचर इतने टाइम तक लैंग्वेज का बोझ लेकर चल रहा था, चाहे वो गॉथिक लैंग्वेज हो, एंग्लो सैक्सन हो, मिडल इंग्लिश हो, न जाने कितने ही बोझ डाल रखे थे इसके ऊपर मासूम से लिटरेचर पर। यूएस में भी ये हाल थे, वहाँ पे कुछ अलग नहीं था। किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि लिटरेचर को अलग से पढ़े तो क्यों पढ़े, ऐसा क्या मिलेगा। ये सिलसिला आगे ऐसे ही चलता रहा। लैंग्वेज और लिटरेचर दोनों के टीचर्स एक ही कमरे में बैठते थे जब तक वर्ल्ड वॉर फर्स्ट नहीं हो गया। देखो, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के बाद ना दुनिया का झुकाव फिलोसफी की तरफ बढ़ गया कि नहीं यार, अब नहीं, बिल्कुल नहीं, हमें तो लिटरेचर को, मतलब हमें लिटरेचर को लैंग्वेज से आज़ाद करो, हमें लैंग्वेज के साथ नहीं पढ़ाया जाना चाहिए। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था न्यू क्रिटिक्स ने। न्यू क्रिटिक्स ने 1920 के टाइम पर सबसे इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी कौन सी रही थी? Cambridge university. उसी यूनिवर्सिटी से सारे के सारे न्यू क्रिटिक्स निकले थे। कैम्ब्रिज में इंग्लिश काफ़ी नया सब्जेक्ट था। इसका रीज़न क्या था कि कैम्ब्रिज में ही पनपे ये सारे के सारे न्यू क्रिटिक्स, क्योंकि कैम्ब्रिज जो था उसके अंदर लिटरेचर का, इंग्लिश का सब्जेक्ट काफ़ी नया था। और दूसरा, इस यूनिवर्सिटी पर ट्रेडिशंस का इतना बोझ नहीं था जैसे ऑक्सफोर्ड जैसी यूनिवर्सिटीज़ पर था। तो बाकी यूनिवर्सिटी से कंपेयर करें तो बदलाव आसान थे इसके अंदर। और ये बदलाव आया किन इंजीनियर्स की बदौलत? A I A Richards, William Empson और एफ आर लेविस। तब इन लोगों ने लैंग्वेज और लिटरेचर के बीच में एक डिफरेंस क्रिएट किया अपनी थ्योरी देकर, और लिटरेरी थ्योरी आगे चलती गई चलती गई, इस तरह से थ्योरीज आई दोस्तों। और इन्होंने जो क्रिटिसिज्म दिया था उसे प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म कहा जाता है। ये सबसे पहली बुक थी जो 1929 में पब्लिश हुई थी। आप मानो या ना मानो, न्यू क्रिटिक्स ने आकर बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी थी अपने टाइम की दोस्तों। इन्होंने कहा कि टेक्स्ट को हिस्ट्री और कॉन्टेक्स्ट से अलग करके पढ़ो आप तो पन्नों पर जो शब्द लिखे हैं उसको स्टडी करो, क्रिटिसिज्म बदल गया, प्रैक्टिकल हो गया पूरी तरह से। विलियम एम्सन जो इनके स्टूडेंट थे, उन्होंने भी 1930 1930 में एक किताब पब्लिश की, सेवन टाइप्स ऑफ एम्बिग्विटी। और कैम्ब्रिज का ही एक और स्टूडेंट था एफ आर लेविस, ये सारे के सारे इंजीनियर्स थे उस टाइम पर न्यू क्रिटिसिज्म के। तो इन लोगों को देखकर टी एस इलियट बोले कि यार तुम लोग तो क्रिटिसिज्म का नींबू निचोड़ रहे हो। तब इन लोगों का नाम पड़ गया लेमन स्क्वीजर स्कूल। तो इस तरह से Peter Barry ने हमें बताई हिस्ट्री, इन थ्योरीज की शुरुआत कैसे हुई होगी, किस तरह इंग्लिश को दूसरे यूज़फुल सब्जेक्ट्स की तरह अकेडमिक्स में शामिल किया गया और लिंग्विस्टिक्स से किस तरह से अलग किया गया, और इस तरह से न्यू क्रिटिसिज्म आया और इसे सेपरेटली पढ़ाया जाने लगा। इसके बाद क्या हुआ, इसके आगे की स्टोरी हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको theory before theory starting point समझ में आ गए होंगे। अब इसके बाद हम जो गहराई में जाएंगे आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आएगी। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।